इनकी densities, इनकी densities differ होनी चाहिए, अलग-अलग densities आनी चाहिए इनकी, अगर density same है तो फिर नहीं आएगा, क्योंकि इनकी density same होने पे वो एक दुसरे mix हो सकते हैं, density अलग होने पे वो एक दुसरे mix नहीं होंगे, जिसकी density सबसे जादा है, लाइक हम लोग यहाँ पे, यह मुझे जानना पड़ेगा क्या है, यहाँ पे देखो, यह है एनोड, एनोड एनाएन जाएगा यहाँ से, यह दर तो एनाएन आएन आएगा, तो एनाएन कौन सा है, यह रहा, M-A, तो M-A तो बर लिया आमने उपर वई, ठीक है, और M-A बर ल लेंगे, आपकी intermediate density आनी चाहिए, जो इस electrolyte का transport number डालना है, अब इसकी density सबसे ज़्यादा है, इसकी कम है और इसकी सबसे कम है, इसलिए सबसे उपर है, तो क्या होगा, इनके बीच में अलग से boundary आपको दिखेंगे, मालो यह A boundary, यह B boundary है, ठीक है, अब क्या करो बार से potential apply कर तो क्या होगा, यहां से क्या चीच चलेगी, एनाएन, एनाएन चलेगा न, यह A, A चला यहां से, और कहाँ पर पहुंच गया, एक particular time के बाद, मालो आदे गंटे के बाद, यह A dash पर पहुंच गया, boundary shift होती दिखेंगी आपको, ठीक है, यहां पर केटाएन है, तो केटाएन कैसे चलेगा, M जो है, वो negative की तरफ जाएगा, cathode की तरफ जाएगा, तो यहां से यह उतने time पे यह distance travel कर गया, B dash, clear, तो यह उपर की तरफ जा रहा है, यहां पे कौन जा रहा है, M positive जा रहा है, और इधर कौन आ रहा है, A negative आ रहा है, मैं इन E का तो निकालना था, transport number, अब मान लो, transport number के time का किसके बराबर होता है, U positive by, U positive plus U negative, U positive क्या होती है, velocity है, ionic mobility है, distance per unit time, कितना distance travel किया है, positive ने, positive ने किया है, BB dash, कितने time पे, मान लो, T time पे, तो इतने ही time पे तो इन्होंने भी किया है, BB dash by T, plus AA dash by T, तो T से तो T cancel, तो transport number नहीं आ गया क्या है, अब हमारे पा dash plus AA dash, यह moving boundary method है, T negative निकालना हो, तो 1 minus T positive कर देना, आ गया होई, transport number, this is about the moving boundary method, very simple technique, so this is over, so students, यहाँ पर हमारा जो topic है, जो transport number का, वो खतम हो जाता है, तो hopefully सब को समझ में आ गया होगा, फिर भी अगर किसी को समझ ना आया हो, क्योंकि camera में बड़ी मुश्किल होती है, यह ज किसको नहीं आ रहा है, तो फिर भी वो अपना comment section में डालने, मैंने कई बार कोशिस की है, कि बार बार बोलू, ताकि आपको उस particular point पे ज़्यादा stress दे सके, कि हाँ यह बात जान लो, main इसमें फेराडे second law है, जिसके बारे में आपको समझना, कुलो मीटर ही समझनी आता है, students को कि कुलो मीटर क्या काम क्या है, कुलो मीटर असल में, जो आपका theoretical device है, उसमें जो amount deposit हुई है, वो हमें पता नहीं चलता, migrate कितनी होई, वो पता नहीं चलता, तो वो पता करने के लिए, हम लोगों ने क्या किया था? कुलो मीटर को लगाया है, जब silver iron migrate करते हैं, तो हमें पता चलता है कि कितनी अमाउंट बच गई, जो अमाउंट बची हुई है, उतनी ही अमाउंट वहाँ जाके, जो कुलो मिटर है, उतना ही कॉपर, जितना के इलेक्ट्रोड्स पे, जितना के इलेक्ट्रोड्स पे, इलेक्ट्रोलिसिस होता है, जैसे केटायन कैथोड पे जाके deposit होगा तो कितना deposit होगा migrate नहीं करेगा तो deposit होगा क्या तो वह deposit होगा वहाँ जाके जब वह deposit होगा तो कितना deposit होगा जितना kilometer में copper deposit होगा कई बार किया हुआ है एक video और बना रहा हूँ आज वह भी करवाँगा अच्छा इस पर बेश जो numerical है उसकी भी एक video 15-20 minute की मैं जुरू डालूँगा ताके numericals आपको clear हो जाएं तो यहाँ पर आपका section जो C है वो complete हो जाता है section D अब हम लोग start करेंगे नई जो videos आएंगे उनमें आज आपका जो section है वो complete हो चुका section C जिसमें मैंने आभी आपको बताया डेबाई हकल ओंसेजर रिलेशन बताई है और ट्रांसपोर्ट नमबर बताया है migration of science और ट्रांसपोर्ट नमबर तो complete हो जाता है यह राउंड लग भग लग आपकी 15-16 वीडियोज है वो आप लोग देख लें जो fourth section है वो आपम लोग स्टार्ट करेंगे टाइम लग सकता है क्योंकि कई सारी वीडियोज बना रहे हैं और फिर उनको अपलोड होने में भी टाइम तो students ओके टेक केर मिलते हैं next lecture में